Hello Friends! अनामीका मेरी किसी दमें आपसरी का श्वाबत है Friends, आज में एक पहारी रेश्पी, ओमोज की रेश्पी लेकर आएंगा इसे बनाना बहुत ही आचान है और ठाने में बहुत ही टेस्ट्री होता है टेस्ट्री के साथ हेल्दी भी होता है और बहुत जल्दी बनके त्यार हो जाता है तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं अगर आज के मेरी इनेश्पी आपको अच्छी लेगे तो मेरी सेनल को लाइन के लिए शब्सक्राइब के लिए शेयर कीजिए और कमिंटरणाम मत पूरिए चलिए हम मॉमोज के लिए आठा लगा लेते हैं तो यहाँ पे हमने एक बॉल मैदा लिया है मैदा को हमने चान लिया है अब हम इसमें डालेंगे आधा चमच नमक और एक चमच तेल हाँ से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका डो तैयार कर लेंगे गीला नहीं होना चाहिए नहीं तो वही वाली का हावत हो जाएगी गीले में सुखा मैदा डालो फिर पानी डालो तो अपनी क्वांटिटी बढ़ते जाएगी कीई इसके जगा पे हम एक दाज से पानी डालेंगे कि आच्छा अशा एके si mungkin two तैयार हो जाएए तो यहीं हुपाएँ है कि थोड़ा थोड़ा हम पानी डालके two तैयार करें हमने अच्छे से मसल मसल के एक बढ़ियासा duo तयार कर लिया है अब देख सकते हैं यह नहाद है नहीं ज्यादा शौफ्ट हैं अब थोड़ा सा तेल लें और आटे के उपर ऐसे ग्रीज करके आटे को कफर करके चोड़ देंगे और चलते हैं इस टॉफिंग बनाने में कि इस टॉफिंग अब हम इसमें डालेंगे गार्लिक याने की लेचसुन जिसे हमने शील के बाड़ी काट रखा है कभी भी आप इस टुफिंग के लिए गार्लिक जब काड़ी दिदम बाड़ी काटना चाहिए क्योंकि अपनी मुमस खुड़ती नहीं है हमें गार्लिक को ज्यादा नहीं भून प्याज को भी हमने बाड़ी बाड़ी काट रखा है और साथ में हड़ी मिर्च भी डाल देंगे जिसे हमने बाड़ी काट रखा है और इसे भी हम दो मिनद तक भूनेंगे हमें कोई भी सब्दी गल्लने नहीं रेना है जब इसका मॉस्टर खतम हो जाए उतना ही हमें पकार तो हम मेडियम प्रेम पे सलाते हुए ऐसे सब्जियों को भूनेंगे अब देख सकते हैं प्यास का भी कलर चेंज हो गया है अब हम इसके स्टेश पे जालेंगे पत्ता गोवी यानि की कैब दे जिसे हमने ग्रेटर की मतब से गेज करके इसका एक्स्ट्रा पाणे निकाल दिया है इसे भी हम प्यास के साथ भूनेंगे तो हमें सब्जी सब्जियों को मेडियम द्रेम पे एक सिदेश मीनत तक ही भूना है ज्यादा काई मी भूना है कैबेज के साथ में हम डालेंगे गाजर जिसे हमने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है तो हम इसमें गाजर टाल देंगे अच्ट लाते दूए हम इसे भूनेंगे, हमने गाजर और कैबेज को 1.5 मिन तक भूना है, आप देख सकते हैं, मिलकुल फड़ारा हो गया है, इस स्टेज पे हम डालेंगे केप्सिकम, यानि कि सिमलापिज, इसे भी हमने छोड़ी छोड़ी विच में काट रखा है, आपको सब्जियां बारिक कटी होनी चाहिए, या ग्रेटर की मदब से ग्रेट कर लीजिए, अगर आपके पास चौपर है, तो उसमें काट लीजिए, पर कैसे भी हो सब्जी बारिक कटी होनी चाहिए, तो अपनी सब्जियां और मुष्ट भून चुकी है, अब हम इसमें मशाला आइड करेंगे, तो यहां पर हम एक चमस ब्राइग पेपर डाल रहे हैं, एक चमस लाजमीच पॉडर डाल रहे हैं, और श्वार की अनुशार हम नमक डाल रहे हैं, जान रहे हैं, नमक सब्से लाश्ट में डालना होता है, तब ही सब्जियों को हम फिर से आजी मिनार तक म अब देख सकते हैं, अपनी सब्जियां और मशाला अच्छे से भून चुकी है, यानि कि सब्जियां गली भी नहीं है, और इसमें कच्छापन भी नहीं है, क्रंच बिल्कुल बड़कडार है, ऐसे ही हम मोज की श्टफिंग तयार करते हैं, तो अब हम फ्रेन को आफ कर ले रहे हैं, और चुलिए हम इसकी पूरियां तयार कर लेते हैं, आटा अपनी अच्छे से सेट हो चुकी है, तो हम एक बार फिर से इसे अच्छे से मसल लेंगे, अब देख सकते हैं कितनी बढ़ियां आपनी मैले की डो तयार होई है मोमोज के लिए, हमने आटा को अच्छे स मसल लिया, अब हम इसमें से थोड़ा सार डोलेंगे और ऐसे रोल बना लेंगे, इसके छोटे छोटे हम लोई तोडेंगे, जानी कि एक पूरी के बडावर हमें, लोई लेना में है, तो हम सभी लोई तोड लेंगे, अब हम एक एक लोई लेंगे और इसके बॉलस ताईया है अब हम एक लोई लेंगे और इसे ऐसे मैदा में डॉस्ट करके पूरियां मेलेंगे टो मोमोज की पूरियां बिल्कुल पतली से बेली जाती है ध्यान रहे इस मैदा है तो पतली हो भी जाती है इसके लिए आपको टेंसर नइक लेना है अब देख सकते हैं हमने इसे एक और पूरी के बीच में रखेंगे अब ध्यान से देख लेए अब ध्यान से देख लीजिए हमने भरपूर मात्रा में डी है और एकदम बीच में रख लिया है, अब हमें क्या करना है, पोरी के corner को उठाना है, और जैसे हम गुझिया में प्लेट डालते हैं, वेसे plate डालना है, अब ध्यान से देखिए, एक-एक corner को में उठा रही हूँ, और इसे plate देते हुए, जोईन्ट कर रही हूँ, ये बहुत ही आसा प्रोशिश है केवल आपको धियान से देखना है हमने सब ही पूडियों को एक साथ में ज्वाइंट कर लिया अब इसके मुझ को हम हलका सा ऐसे गुमा देंगे कि एश्टीम करते हुए यह फूटे नहीं तो यह अपनी पहली मौमोज बनकर तयार है अब हम दुसरे तरीके का मौमोज बनाना बताएंगे आपको पूडिया हमें सेम तरह से बेल लेनी है तो आप देख सकते हैं हमने सेम तरीके से पूरी बना ली है बिल्कुल पत्री पूरी है यानि कि हम अगर इसे उठा के आपको दिखाएं तो यह इधर से उधर तक अपनी अंगली दीखता है इतनी पत्री पूरी हमने बनाया है फिर हम इसके बीच में श्टफिंग दुछिया बनाते हैं उस तरीके से आपको बना के दिखाएंगे दोनों मुह को हम ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे और ऐसे हम दबा लेंगे अगर आपसे नहीं चिपके तो थोड़ा सा पानी की मदद ले वीजिए यह अच्छे से चिपक जाएगा तो हमने इसे दोनों साइट से दबा लिया है हमने अच्छे से इसके मुह को ज्वाइंट कर लिया है अब हम क्या करेंगे एक दम बिल्कुल सरब तरीका है यह दोनों फवाइंट को हम यहां लाके और ज्वाइंट कर लेंगे तो आप देख सकते हैं यह भी एक अपनी बहुत ही आसान तरीके से मौमज बनाना यह भी एक अपना बहुत ही आसान तरीका है मौमज बनाने का अब चलिए हम तिसरा तरीका आपको बता देते हैं तो हमने तिसरी पूरी भी बेल ली है पूरी के फुजश्ट शेंट्रिंग में हम यह फिलिंग रखेंगे इससे हम थोड़े लॉंग शेप में रखेंगे ऐसे अंगली से ही कर देंगे ऐसे किनारे को हम पानी से ऐसे गीला कर लेंगे अब हमें क्या करना है आधे पूरी में हमें प्लेटिंग करना है तो यहां से हम सुडू कर रहे हैं बिल्कुल छोटा छोटा प्लेट देंगे जैसे कि हम गुजिया बनाते हैं और देते हैं वैसे तो आप देख सकते हैं आधी पूरी में अपनी प्लेटिंग तैयार हो गई है और बाकी का जो है उसे हम ऐसे सीम्पल जॉइंट कर देंगे तो मॉमोज बनाने का कई तरीका होता है आपको जो भी सडल लगे वो बना सकते हैं खाने में टेश्ट तो सेम ही आने वाला है बस देखने में सुंदर दीखता है तो हमने तीन तरग का मॉमोज बनाना आपको बता दिया चलिए हम सेम प्रोसेस से बाकी सभी मॉमोज तयार कर करेते हैं तो आप देख सकते हैं हम अलग-अलग तरीके से मॉमोज को स्टफिंग करके तयार कर लिए हैं अब हम लेंगे एक ऐसा जालीदार बड़तन तो आपके पास जो भी हो नहीं तो आप आठा चालने वाला अगर चलनी है उसे भी लेके श्टीमर पर रखके श्टीम कर स सकते हैं लेकिन हमारे पास ऐसी जाली अबलेबल है तो इससे हमने ग्रीश कर लिया तेल से अब सभी मॉमोज को हम ऐसे आराम-आराम से इस पर सजा देंगे तो ध्यान रहे चिपकाना नहीं है थोड़ा-थोड़ा एस पैज देखे हम इसे सजा लेंगे तो यहां पर एक बाड़ में जितना मॉमोज आ सके आप अच्छे से सजा लीजिए तरीशनल तरीके से तो अलग-अलग बास की बासकेट आती है या बहुत शारे बरतन आते हैं जो कि हमारे पास अब लेबल नहीं है अब हम एक इटली कुकर में पानी उबालने के लिए पानी राल के गैस पे उबलने के लिए रख दिया है पानी में इस टीम बनना शुडू हो गया है इसी टाइम पे हम अपना ये ट्रे जो है उसे बड़ी ही सावधानी से इसमें सीट कर देंगे और कभर से हम इसे कभर करके और 15 मिनत तक हम इस टीमर में इस टीम होने देंगे यानि कि अपनी मुमोज जो है अच्छे से पकनी चाहिए आप चाहें तो 20 मिनत भी लगा सकते हैं लेकिन अच्छे से पक जाना चाहिए डेस का फ्रेम पानी उबलने के बाद हम मेडियम कर लेंगे और तक पकाएंगे 15 मिनिट हो चुके हैं हम प्रेस के फ्रेम को आफ कर दे रही है और चल명이े अब हम भकन को हटा लेते हैं तो आप देख सकते हैं अपनी मुमोज अच्छे से पक चुकी है अब हम क्या करेंगे एक ऐसी पकड देंगे और पकक की मदब से आराम आराम से गर्मा गर्म मुमोज निकालेंगे, हाथ से नहीं छूना है, नहीं तो ये हाथ चलेगा, और हमें गर्मा गर्म शब्र भी करना, हमें गर्मा गर्म शब्र करना है, तो हम ऐसे पकड की मतलब से एक-एक मुमोज निकालेंगे, और प्लेट में इसकी प्लेटिंग कर देंगे, तो फ्रेम्स आपने देख लिया, मॉमोज बनाना कितना आशान है, तो इसे आप अपने मन पशंद चटनी शॉष के साथ खाईए, मॉमोज की चटनी हमारे चैनल पे अबलेवल है, आप चाहे तो हमारे लिंक पे जाके देख सकते हैं, तो इसे आप भी जरूर बनाएए, और म